Hello friends, welcome to S P Sharma classes. <clears throat> देखो भाई बच्चों, इस क्वेश्चन को हम समझते हैं। यहाँ पर <clears throat> कुछ बच्चों ने डाउट्स सेंड किए थे तो उनसे रिलेटेड जो है क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि to implement C L A second output carry bit how many gates are required. ठीक है, आपको सी एल ए इम्प्लीमेंट करना, उसकी सेकंड कैरी आउटपुट बिट बतानी है आपको। ठीक है, उसको <clears throat> implement करने के लिए कितने गेट की जरूरत पड़ती है। तो केवल हमें कैरी बिट के बारे में बताना है। जैसे आपके पास सी एल ए होता है, सी एल ए का मतलब होता है कैरी लुक अहेड एडर। ठीक है, सी एल ए मतलब होता है कैरी लुक अहेड एडर। ठीक है, तो इस एडर में क्या होता है, जैसे मान लिया हमारे पास दो नंबर हैं, एक नंबर है ए, एक नंबर है बी। तो ए के कुछ बिट है A zero, A one, A two, A three, और बी की मान लिया B zero, B one, B two, B three. ठीक है, ये हमारे पास बिट है। इनको जब हम सम करते हैं तो एक सम आता है, कैरी आता है। मान लिया इसका सम एस जीरो आया है, यहाँ पे जो कैरी है हमारे पास वो मान लिया सी वन है। ठीक है, यहाँ पे सी टू है, यहाँ पे सी थ्री है। इस तरह से हमारे पास कैरी आता है और इसी तरह से S one, S two, S three, ये हमारे पास जो है बेसिकली <clears throat> सम आते हैं। यहाँ पे सी फोर कैरी हो जाएगा। ठीक है, या तो आप इसको इनपुट कैरी सी जीरो मान लेते हैं या सी इन मान लो, तो यहाँ पे सी जीरो चला दो, वो आपकी मर्जी है। ये जो है कैरी इनपुट है। ठीक है, और ये जो है हमारे पास तीन और ये चार, यहाँ पर ये कैरी आउटपुट है। तो कैरी आउटपुट में आपको जो सेकंड वाली बिट है उसकी वैल्यू बतानी है कितनी होगी। तो अगर आपको पता होगा कि जो हमारे पास कैरी लुक हेड एडर है उसमें जो हमारे पास कैरी का फॉर्मूला होता है, सी आउट का जो फॉर्मूला होता है, यानी सी वन जो हम निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं, आपको अगर पता होगा कि कैरी आउट जो है वो बेसिकली <clears throat> होता है हमारे पास ए एक्सोर बी। ठीक है, और इसमें कैरी इन और प्लस के ए इंटू बी। ठीक है, ये हमारे पास जो है स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है। तो इस स्टैंडर्ड फॉर्मूले को ए एक्सोर बी जो होता है, हम यहाँ पे इसको जो है कैरी प्रोपोगेटर भी बोल देते हैं, यानी शॉर्ट में पी लिख देते हैं, और इसको कैरी जनरेटर यानी जी लिख देते हैं। तो इसको हम पी सी एन प्लस के जी इस तरह से भी डिनोट कर देते हैं सी आउट को। ठीक है, इस तरह से भी इसको डिनोट किया जा सकता है यहाँ पर। <clears throat> तो बेसिकली जब हम <clears throat> इस तरह से यहाँ पे लिखेंगे तो अगर आप सी वन की वैल्यू लिखेंगे तो सी वन की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, यहाँ से अगर आपको देखना है कि हमारे पास सी वन की वैल्यू क्या आएगी, तो सी वन जो है ये कैरी आउट मतलब नेक्स्ट वाली बिट होती है और कैरी इन जो उससे पहले वाली बिट होती है। तो अगर ये सी आउट होगा तो ये सी इन होगा। तो सी वन जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा हमारे पास, अगर हम इसमें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करें तो सी जीरो, ठीक है, यहाँ से आएगा और इसी के ए जीरो बी जीरो का होगा तो उसको हम पी जीरो बोल देंगे और प्लस के इसी तरह से जी जीरो। तो ये हमारे पास सी वन की वैल्यू हो जाएगी। इसी तरह से अगर आप सी टू की वैल्यू निकालेंगे तो सी टू की वैल्यू हमारे पास इसमें आती है, यहाँ पर सी टू लिखेंगे तो ये हो जाएगा C one P one plus के जी वन। तो यहाँ पर सी वन की वैल्यू आप पुट कर दो, सी वन की वैल्यू है C zero P zero plus के जी जीरो और इंटू यहाँ पर हमारे पास हो गया पी वन प्लस के जी वन। तो इसको आप अगर ओपन करेंगे, मल्टी ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये हो जाएगा C zero P zero P one plus के G zero P one plus के जी वन। तो आप देखेंगे यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास अगर हम इस इक्वेशन को इम्प्लीमेंट करेंगे, यहाँ पे एक एंड गेट लगेगा, यहाँ पे हमारे पास एक एंड गेट लगेगा, तो आपको दो एंड गेट की ज़रूरत पड़ेगी और फाइनली हमारे पास एक और गेट लगेगा क्योंकि प्लस हो रहा है यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे दो एंड गेट और एक और गेट की रिक्वायरमेंट होगी। तो आपके पास जो आंसर होगा वो ए वाला हो जाएगा, दो एंड गेट और एक और गेट, ठीक है। इसके थ्रू हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं सी एल ए के जो सेकंड आउटपुट कैरी बिट होती है उसका फंक्शन को। तो ए वाला यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इसी के बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं तो बेसिकली आपको यही क्वेश्चन इसी तरह से यहाँ पे यूज़ करने थे। इस क्वेश्चन में जो है ये सी प्रोग्रामिंग का है, उसमें कहा है एक फंक्शन डिक्लेयर करना है आपको, उसकी डिक्लेरेशन बतानी, प्रोटोटाइप बताना है फॉर ए पॉइंटर, यानी जो फंक्शन है हमारे पास इस तरह डिक्लेयर करना ए पॉइंटर। यहाँ से आप पढ़ना शुरू करेंगे इस तरह से, ये स्टेटमेंट है basically a pointer to a function, ठीक है, that return a float, ठीक है, रिटर्न टाइप फ्लोट होगा, रिटर्न टाइप सब में फ्लोट ही है। पॉइंटर टू ए फंक्शन है, फंक्शन जो है पॉइंटर टाइप का है, मतलब पॉइंटर टाइप का फंक्शन बनाना है। यहाँ पे तो नॉर्मल फंक्शन तो ये आंसर नहीं होगा। यहाँ पे ये जो स्टार है ये फ्लोट के साथ माना जाएगा, ये रिटर्न टाइप यानी ये बता रहा है एफ जो है वो रिटर्न कर रहा है फ्लोट टाइप की के पॉइंटर को, तो फ्लोट टाइप के पॉइंटर को रिटर्न नहीं कर रहा, रिटर्न तो एक नॉर्मल फ्लोट को कर रहा, फंक्शन है पॉइंटर टाइप का। तो हम यहाँ पे देखो फंक्शन के साथ लगाएंगे पॉइंटर यहाँ पे, ठीक है। इसका मतलब है a function that return a pointer, float pointer. इसका मतलब है a a pointer to function that return a float. इसका मतलब है a pointer to a function that return a pointer to फ्लोट। ठीक है, तो हमारे पास ये वाला आंसर यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। फंक्शन जो है उसके साथ हमारे पास ब्रैकेट में करके हमें पॉइंटर का साइन लगाना पड़ेगा। ठीक है, इसी तरह से देखो इस टाइप के और भी क्वेश्चन होते हैं, जैसे थर्ड वाला क्वेश्चन है, इस तरह से यहाँ पे पूछा, आपको इसी तरह से लिखने आने चाहिए। ये स्टेटमेंट है हमारे पास, इसके अकॉर्डिंग हमें फंक्शन का प्रोटोटाइप बनाना है। ठीक है, तो पूरा ही फंक्शन है यहाँ पे। तो ये देखो ये कह रहा है a pointer to a function, a pointer to a function कहा मतलब जो भी फंक्शन का नाम होगा उसमें पॉइंटर आएगा। इसका मतलब ये हो गया function to a pointer. Function के नाम यहाँ पे पी टी आर दे रखे हैं सब में, तो यानी यहाँ पे पी टी आर हमें लगाना पड़ेगा। Which receive an integer pointer, यानी उसमें जो पैरामीटर है वो इंटीजर टाइप का पॉइंटर है, तो इंटीजर टाइप का पॉइंटर। और return float pointer, float pointer को रिटर्न कर रहा है तो फ्लोट के साथ भी पॉइंटर। ये आपके पास हो गया सी वाला आंसर। ठीक है, इस तरह से स्टेटमेंट को पढ़ के जो है आप जो है प्रोटोटाइप डिफाइन करते हैं।